हेलो फ्रेंट्स वेलकम बाक तो माई यूट्यूब वीडियो आज वर्ल्ड कप की न्यूजिलेंड और साउथ आफरीका की मैच थी जो जबरदस्ट जबरदस्ट है न्यूजिलेंड वर्सिस ऑस्टेलिया की मैच थी जो बहुत ही खतरनाक रही कैसे कर लेते हैं लोग 388 चेस करना था दूसरी कोई और टीम होती तो कलाप्स कर जाती पर यह होती है क्वालिटी टीम्स जैसे ऑस्टेलिया न्यूजिलेंड एंड तक लेके जाती है और अल्मोस्ट रचिंद रविंद रन ने आज जीता ही दिया था बट सम्हाव फाइव रन्स से ऑस्टेलिया जीत कर देखिये वो बोल सकता है कि एजी ली बन आफ बेस्ट मैच इस थी यह क्योंकि आप समझो कि कल की मैच थी जो पाकिस्तान साथ अफरीका वाली वो भी खतरनाग थी वो भी लास्ट एंड तक गई और मेरे खेल से वो मैच साथ पाकिस्तान को जीत नहीं थी और पाकिस्ता आफ वाली विकेट को अगर अंपायर स्कॉल नहीं होता तो जीत जाते हैं और ऐसी चोटी मूटी लग चाहिए होता है तो आज मैं क्योंकि यह मैच रीक्रीएट करना चाहता हूं न्यूजिलेंड वर्सिस ऑस्ट्रेलिया सेम धरम शाला के स्टेडियम में बट मैं वो करू उससे पहले मैं आप लोगों को यह बताना चाहता हूं कि मेरे चैनल पर क्रिकेट 24 का एक गीववे चल रहा है और आप उसमें पार्टिसिपेट करिये और ऐसा है कि आपको सिंपल सी चीज करनी है मेरे वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है पस यह दो चीज करनी है जैसे ही मेरे चैनल थाउजन सब्सक्राइबरस हिट करेगी कि मैं एक गीववे करूंगा और उस गीववे में मैं क्या बोलता है एक लखी विनर को क्रिकेट 24 की कॉपी दूँगा गेम की कॉपी तो यह गीववे में पार्टिसिपेट करिये प्लीज एंड आप जीट सकते हैं यह गेम ठीक है सिर्फ लाइक और सब्सक्राइब करना है एक्जेक लाइनप तो नहीं करनी है आज इश सोडी ने खेला था कौई कौन है जो नहीं खेला था और इसमें नहीं है टॉम लेदम टॉम लेदम किसकी जगा पे डालना था फिलिप्स तो था सा लाइनप रखते हैं और इनकी भी टी टीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटीटी New Zealand, सोच लो अगर इसमें Kane Williamson आ जाये तो क्या ही भो जाये यह T10 है भाई तोड़ी लंबी चलेगी मतलब पिछले वर्ल्ड कुप में भी सॉलिड परफामस्त था New Zealand का डिजाव करती थी वर्ल्ड चैंपियन बनना बट अनफर्चनेटली बन नहीं पाई मैं तो सपोर्ट कर रहा हूँ New Zealand को इस World Cup में India और New Zealand दो एसी टीम है जिनको मैं सपोर्ट कर रहा हूँ यह World Cup जीतने के लिए सबसे ज्यादा पावरफुल है और South Africa भी अच्छा खेल यह देखना है कि चोक ना करें एंड में देखते हैं बइद लोगोने कल का मेरा वीडियो देखा मैंने Hardest difficulty वाला वीडियो बनाया था जिस मैं क्या किर रहा हूँ और उसमें मैं दिखाया था कि क्या-क्या Setting's available है और किस सेटिंग से क्या होता है तो देख लेना अगर नहीं देखा है तो वाइड जितना हो सकेगा उतना जबर्दस टार्गेट सेट करने की कोशिश करेंगे औस्टेलिया के लिए अरे यार टार्गेट तो सेट आउट हो जाता भी चलो खाता खुल गया तोड़ा टाइमिंग और बेटर करना पड़ेगा गलत शॉट इपाई आउट का तो जाएंगे इसके उपर से निकल गया चार रन मिल जाएंगे बॉल तो रुग जाएंगे बॉल तो रुग जाएंगे थ्री रन्स तुट रहे चार आई बीटाइ थुग प्रुटत अश्रोड जाएंगे जाएंगे यूज निकल उन्हिंग जाएंगे लुग अच्छा स्टार्ट मिला है अरे यार हर शॉर्ट ऐसे नहीं हो रहा है यहां पर गया पर यहां है ओ टॉपेज क्या लगाया चौका जब अरद टॉपेज लगी थी यार यह एंपायर चेंज करना पड़ेगा हर मैच में जयशा एंपायर बन रहा है क्या हो रहा है यार मस्त टॉपेज लगी साउंड भी अच्छा यह था चौका कीपर के उपर मुझे बहुत अच्छा लगाए टॉपेज लग के उपर पीछे से चौका चला जाता है तो लेक साउंड पर चौका यह एजी बॉल था इसमें कोच ज्यादा था नहीं फील्ड भी फील्ड के मुताबिक नहीं डाल रहे हैं कॉमेंडेटर भी बॉल दी कि पहले मार दिया मैंने टाइमिंग अच्छा नहीं था एज अरे यार उसमें पहले मार दिया इसमें लेट हो गया अच्छा कैच पकड़ा बहुत अच्छा कैच था इंग्लिस नहीं फीन एलन भाई आउट हो गए टॉम लेदम दो लेट ही आगए अभी कॉनवे और लेदम पूल शॉट दो रन आ जाएंगे अरे यार लेट हो गए दोरन पूरा रन इट अच्छी है अभी यह भी दरमशाला में यह खेल रहा हूं पर यह दरमशाला सिलेक्ट हुआ नहीं सिलेक्ट तो किया था पर यह स्टेडियम वाला बग है यह गेम में जो सिलेक्ट करता है वो कई बाइ स्टेडियम आता नहीं है कोई और ही बलता सलता स्टेडियम आजाता है यह दरमशाला तो नहीं है ना हाँ है दरमशाला वाला ही है भाई पर यह दरमशाला वाला स्टेडियम ऐसा दिखता नहीं है क्या इश्यू है ओ भाई ये कहा चला गया, मर गए, मर गए थे, अभी ये क्या है कि इसको मैं ये तना पीछे चला गया, साइड स्टम्प छोड़के, इसको वापस जगा पे लाना बहुत मुश्किल होता मेरे लिए, अरे यारे कि ये बड़ा प्रॉब्लम है, इसको वापस स्टम्प तक लाना, अरे यार, इसको तीन बॉल निकल गए मेरे को स्टम्प तक लाने में, ओवर खराब हो गई, सॉरी भाई लोग, अगर थोड़ा बहुत बार बैक्राउंड में आवाज आ रहा है, तो, अरे यार, क्या कर रहा हूं मैं, रन रेट अभी भी बूरी नहीं है, एट पॉंट एट टू की है, टैन और टैन के करीब रहा है तो सही है, गेम में, वाइड, एक्चिलिए मैं इसको फोर मार सकता था, बैक्फुट पर जाकर, यहां पर, यह, नौकी रन रेट, टीन ओवर में 27 रन, नौट बैड, नौट बैड, अरे बाउंसर पर बाउंसर, दो आजा, रहन रेट बैड, आउटी हो जाता, यहां कहीं पर प्लेसमेंट होता न, तो सही रहता, आई यह बाला, आउट हो जाता, दो रन, यह, यह जगह है, यह, इसले बाउंसर डाल रही है, एक रन, एक रन, जादा नहीं, जादा नहीं, रचिन रविंद्र जवरा इस बार फॉर्म में आ गया, अच्छा रन स्कोर कर रहा, सेंच्यूरी मारी आज भी, न्यूजिलेंड के लिए, बतला, केन विलियम सन नहीं है, तो रचिन रविंद्र ने पूरा संभाल लिया है, बहुत अच्छा खेलदा हो बंदा, इस नहीं, फॉर्म में कुछ भी नहीं, फिल्डिंग हो जाया, वह फॉर्म में यह इजीली फिल्डिंग हो सकते जी, पकड़ सकता था पर, यह दरमशाला स्टेडियम का व्यू पाड़ी दिखाए दे रही है, इस नहीं इसमें इतने रात को ग्लासिस पहुंके रखे हैं, एसे बॉल डाले抱 लाग सकते हैं, लेक साइंडू हो नहीं जाएंगे मैं यह रह इक निय्टायली आया, आइसमें मिनक्ता ठाशा कि शगा जय वह बीटल में भटल झाशान, वाह बीन नहीं स्टाईग्रिसीर्ट को आव भीत गदीए रापल रही से थैबॉल दे हैं लॉल 6 बोलता है end of another tidy over कैसे out नहीं अपील की अरे top edge लग जाती तो अच्छा रहता वाइड 4 over में 47 48 48 Conway 30 of 16 balls औरे यार ये चाका था ये 4 boundary full toss कौन डालता है high scoring match है दर्मशाला की ये भी 34 of 18 balls ओ वाइड ये गलत commentary आगे अभी भी commentary इंप्रूव नहीं हुई है how did it miss the stump इतना वाइड डाला था ये वाइड कैसे नहीं है वो बोलना चाहिए पर ये बोल रहा है आगे हमारा बाई जैमपा edge लग गई नहीं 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 spinner खतरनाक हो गए है ये गेम में ये बात देखा गजब स्पिन करते हैं आज कल पीस बॉलर एकने डेंजरस नहीं पर स्पिनर क्रिकेट 24 में बहुत डेंजरस है इनको खेलना तोड़ा मुश्किल है देखो देखो नेक्स्ट लेवल स्पिन आ रहे है इसका ये उठा दिया फिल्डर के उपर से चोका लेथ हमने चोका वारा ये और एक पैर पे फुल लेंथ डिलिवरी इसी फोर सेम शॉट सेम रिजल्ट अब यहां एक फिल्टर लगा रहे है यहां डीप में दो है लेट पे डाले का मतलब इसने कस्सम खाई है आउट होगे क्या अब अच आउट होगे अरे कौन आउट हुआ कौन गया मेरा विकेट स्पिन खतर ना कोई है स्टॉइन इसने कैच पकड़ा पर किसका पकड़ा लेथम गया थैंक ओड कॉनवे है अभी बी कॉनवे की हाव सेंचुरी कराने के ट्राय करना है यह गया 6 पहले ही बॉल पे कॉनवे आगार्स फॉर्टी पे पावर शॉट ताई है मस्त बॉल रहा ऐसे एक दो जूसी बॉल्स आजाए सिक्स सिक्स मार के फिफ्टी कर दें इसकी यह और एक आया जूसी डाल रहा है बाई सीधा स्टैंड में यह 6 46 ऑफ 22 एक चौका चाहिए और कॉनवे का हाफ सेंक्चुरी हो जाएगी ओ गया हाफ सेंक्चुरी तीसरी छक्या त्रीसरा छक्या अरे मैंने हाफ सेंक्चुरी का सेलिवरेशन स्किप कर दिया नहीं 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 अरे यार हाफ सेंक्चुरी के सेलिवरेशन स्किप हो गया कल्टी होगे मुझसे ओ फोर बॉल फोर सिक्स भाई क्या हो रहा है 6 बॉल 6 बॉल 666 का ट्राय करता है कॉनवे से चार बॉल में चार चक्के होगे दो बॉल बॉल और दो चक्के और एक और और फोर मत जाना भाई 6 ही जाना ओ फिफ्ट 6 पांचवा बॉल और पांचवा चक्का एक और बॉल और एक और चक्का ओ छे बॉल 6 चक्के छे बॉल 6 चक्के छे बॉल 6 चक्के गजब ओर दी है 6 बॉल में 6 चक्के लग गए हैं 70 ओफ 26 अब तो पूरा मारेंगे हैं अभी अटैक रोकेंगे नहीं अखरी 3 ओवर सिर्फ एक ही डारेक्शन में अरे रिवर स्वीप ता बच गया है ओके सिंगल आजाएगा कॉनवे बैक ऑन स्ट्राइक ट्राइक आता है कॉनवे की सेंश्यूरी करवाने की अभी है इनफ बाल्स थोड़ा अंदर की तरफ खड़े रहते हैं ओ येस बाउंडरी बाउंडरी 74 26 मोर रिक्वाइड बाउंडरी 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 अरे आउट ना हो भाई बच गया थोड़ा जल्दी मार तो लिया था मैना थोड़ा जल्दी मार तो लिया था मैना आउट अरे ये यार पीछे से आगया के सेंपा ने विकेट लेली यार सेंश्यूरी करानी थी मेरी चलो वेल ब्लेड डैरिल मिचल 105 105 मुझे रोकना ही नहीं है आज 388 हुए था है वैसा ही केम खेलना है अग्रेसिव चौके चुके और कुछ नहीं आउट या तो चौका या चुका सेवन विकेट पड़ी है खाली जीरो दबाना एक्स तो दबाना ही नहीं है चाहे जो रिजल्ट है आने दो आने दो आने दो ऐसे जीूसी वाल्स तो आने दो चौके मारूंगा मैं हर बॉल पर इसके बाद एक और ओवर है 13.76 के रन रेट है फैला दो चाहे फील्ड यहां पर है ओव वन शॉट हो गया कोई बाद ने चौका बच गया यह कैच क्यों नहीं किया इसा चलेगा नहीं किया तो नहीं किया और चौका बॉलिंग में सारी पूरी ओवर नहीं कि मैं सिमिलेट कर दूँगा एक दो ओवर करूँगा पर बाद में सिमिलेट करूँगा एज यह आउट अरे एक्चली यह कहीं का शॉट नहीं था इसलिए ऐसा हो गया कॉटन बोल्ड कैच फिलिप्स आउट रचिन रवंद्रा इन लास्ट ओवर देखते कितने रन आते हैं इस ओवर में आबट की वाइड भाई यह वाइड नहीं रागया वन शॉट गलत बात इसको थोड़ा यूँ खड़ा रखते हैं सीदा चक्का स्ट्रेइट मीचल नहीं चक्का मार रिया सीदा चलो एक चका गया येस गुद शॉट गुद शॉट गुद शॉट जीरो सिक्स फोर और एक चॉट चक्का फ्लाइट सिक्स ये देखो लो बॉल बच्चे हैं इस इनिंग्स में और एज लगे लो गड़ड़वई चलो लास्ट बॉल इनिंग्स इस जाए चिंडर विंडर और शॉट और शॉट शॉट वन फॉटी फॉर वन फॉर्टी फाइव रिकॉर्ड तू विन एक दो ओवर बॉलिंग करूँगा बाद में सिमिलेट कर दूँगा और फिर देखेंगे क्या रिसल्ट आता है जबर्दस पर्फॉर्मंस 144 145 रिकॉर्ड विन कॉर्न टीम साओधी टीम साओधी एक एग्रेसिव बॉलिंग बिकरेंगे अशा नहीं है चैलो पास्टेस टेस बॉलिंग डालेंगे पास्टेस टेस बॉलिंग डालेंगे हाँ फर्स बॉल नो रन एच रोक दे भाई अरे रोका नहीं डाइव मार लेता चौका साओधी नहीं मुझे को ट्रेंट बॉल्ट लेना का था कोई बात नहीं सारे बॉल फास्टी डालेंगे फुल प्रेशर वाले बॉलिंग कोई रन नहीं अब एक इन स्विंगिंग डिलिवरी डालता है फुल लेंथ में और थोड़ा यह आफ किसे सीम अरे अंदर बॉसा था कर रन आउट अ बच कहा एज फिर से ओ गुत्रो गुत्रो सिर्फ सिक्स रेंट्स एक ओवर में लॉकी फर्गीसन आफ कटर डालता है फास्टी डालेंगे एज़ी लग रही है एक काम करते है थोड़ा फिल्डर को यह वाले फिल्डर को यह थोड़ा एज़ के पोजिशन में रख देता है बारी बारी एज़ जाती है तो यहां से सिंगल सिंगल से कुछ नहीं होना आउट कर बच जी गया नहीं है हुआ जाए कैच इट अरे सिंगल अरे सिदह आउट बच गया दोडों से कुछ नहीं होने वाला सिक्स सुन देना स्लोवर डिलिवरी डालता है catch it catch it catch it catch it first wicket Mitchell Marsh out Lockie Ferguson की बॉलि में Lockie Ferguson गायब हो गया इन्वीजिबल हो गया वो पर विकेट विकेट है डीप में नाइस catch good catch बढ़िया catch किया Lockie Ferguson में Mitch Marsh is out Steve Smith आगया है अभी leg cutter डालते हैं और थोड़ा slower डालते हैं slower leg cutter छोड़ गया सेम लाइन पर slower off cutter डालते हैं दो और अटरार रंफ थोड़े off cutter डालते हैं इंको थोड़ा परचान करने के लिए slower off cutter फिल्डर है ऐसे शोट के लिए और good throw अभी मारेंगे लब इनको रंडेट का प्रेशर आएगा तो अरे ये को ऐसे शोट आता है अननेच्रल ऐसे कौन मारता है आफस से बुरा स्टीर स्मित स्टीर स्मित सारे लेक पर मारने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग फुल एंड डालूँगा तो क्या करेंगा फिर कैसे मार होगे पिर कैसे मार होगे फुल डालूगा मैं इंस्विंगिंग बॉल्स फुल लेंट अरे चार रन हो जाएंगे हो जाएगा चौका बीजिश वाल प्रॉट इस प्रॉट प्रॉट इस बसंट प्रॉट स्लोवर बॉल ही डालें फिर रहे यार यह कुछ ज्यादा होगा लास्ट बॉल अब दी ओवर थ्री यह जो त्री नाइज़ ट्वेंटी से नौ कि रंडेट चल रही है फॉर्टी वन्रेड़न सेवेंटीन रिक्वाइड आफ कटर डालते हैं यह लास्ट वार फिर सिम्यूलेट करोगा है अरे फ्रीक चॉक्का है प्राइब अब जा कर दो रहे लगसाईब एफ जा पर दो आप बाइब है प्राइब ने धार विजर पर दो से बाइब आप फिल्ड बाइब ने वह डाइब एफ पर दो पर ख़्याव चाह जो एब है लास्तों फिर सिमुलेट ओ, इसी के लिए फिल्डर रखा था अरे, यहां पे चौका नहीं जाना चाहिए गुड फिल्डिंग, दो रना है लास्ट बॉल 10 रन्स अल्रेडी, कैच बच गया चलो, सिमुलेट करता है, बेखता है, कौन जीता है सिमुलेट करते हैं एंड, नो, 132 न्यूजिलेंड जीत के, मतलब हम जीत का है स्टी स्मिट 57, 28 जॉस इंग्लिस और यह मैच न्यूजिलेंड ने जीत ली है और वल्लिक अप की आज की मैच न्यूजिलेंड नहीं जीत पाई है, अक्चुली जीतती तो जबरदस हो जाता है दूसरी टीमों के लिए भी एक्जाम्पल हो जाता है कि 388 टार्गेट भी सेफ नहीं है कोई भी टार्गेट जेस कर सकता है और फाइव रन से शॉट होगे निजलेंड, वो नहीं कर पाई बट बहुत ही शांदार मैच थी अगर पसंद आया है तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई पर्टिकलर टाइब का गेम प्ले या कुछ भी आप क्रिकेट 24 से जानना चाहते हैं किसी टाइब का वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट सेक्षिन में लिख के बताईए मैं उस तरह के वीडियो बनाऊंगा एंड अपलोड करूंगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब